देखिए, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं functions in JavaScript. मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि आपको हेलो लिखना है, आपने लिखा कंसोल डॉट लॉग हेलो, ठीक है। मैंने आपसे कहा फिर से हेलो लिखिए, आपने फिर से कंसोल डॉट लॉग हेलो लिखा, ठीक है। मैंने फिर से बोला, आपने फिर से लिखा, मैंने फिर से बोला, आपने फिर से लिखा, यानी कि एक ही काम बार बार करवा रहा हूं मैं आपसे, ठीक है। ये तो सिर्फ एक ही लाइन का कोड है। मैंने आपसे बोला कि पहले देखो हेलो लिखो, फिर टू का स्क्वायर निकालो, ठीक है, और उसमें मल्टीप्लाई कर दो थ्री, और ये काम हजार बार करो, ठीक है। तो ऑब्वियसली अगर वो काम तीन लाइन में हो रहा है तो आप बार बार तीन तीन लाइन लिखोगे, ठीक है। ऑब्वियसली अनप्रोडक्टिव चीज है। इसीलिए क्या आया, functions आया। फंक्शन में मैं वो कोड लिख सकता हूं जो कि मैं रिपीट करूंगा बार बार। जैसे कि हम बचपन में पार्स इंट करते थे, पार्स इंट करते थे, ठीक है ना, हमने यूज किया था। तो ये क्या है, ये एक फंक्शन है JavaScript के अंदर इनबिल्ट पार्स इंट फंक्शन है। जब भी मुझे कोई स्ट्रिंग पार्स करानी होगी इनटू इंटीजर, मैं पार्स इंट कॉल कर लूंगा। ऐसे ही रीयूजेबल कोड को बोलते हैं फंक्शन, ठीक है। तो कंसोल डॉट लॉग हेलो मेरे को दस बार करना है, इससे अच्छा क्या है, मैं एक फंक्शन लिख देता हूं। अब फंक्शन लिखते कैसे हैं, ठीक है, जैसे कि इन्होंने JavaScript वालों ने पार्स इंट, पार्स इंट दे दिया हमें, ठीक है, हमने कॉल कर लिया पार्स इंट। कॉल कैसे करते हैं, ब्रैकेट्स में इसका आर्ग्यूमेंट दे दिया, कॉल हो गया, ठीक है। लेकिन पार्स इंट की शक्ल कैसी है, ये JavaScript के अंदर डिक्लेयर करते हैं। कैसे डिक्लेयर करते हैं एक फंक्शन, वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि फंक्शन ग्रीट, ग्रीट नामक एक मैं फंक्शन बना रहा हूँ, ठीक है। ऐसे फंक्शन बनाते हैं, क्या लिखते हैं, फंक्शन कीवर्ड लिखा, फिर नाम लिखा, then small bracket, then curly bracket. Curly bracket में क्या लिखेंगे, उसकी बॉडी। बॉडी क्या थी, कंसोल डॉट लॉग हेलो। हम हेलो लिख रहे थे ना अभी बार बार, तो अब क्या कर सकता हूं मैं, ठीक है, फंक्शन मैंने ये डिक्लेयर कर दिया है। अब मैं पूरी की पूरी ये कंसोल डॉट लॉग हेलो ना लिख के हर बार ग्रीट कॉल करा लूंगा। ग्रीट, अगर मैं ग्रीट ही लिखता हूं तो ये बताएगा ग्रीट की डेफिनेशन क्या है, शक्ल कैसी है। अगर मेरे को कॉल करना है, कॉल करना है यानी कि जो उसके अंदर लिखा हुआ है वो कोड चलाना है, तो क्या करना पड़ेगा, स्मॉल ब्रैकेट्स ये पेरेंथेसिस लगानी पड़ेंगी, ठीक है। तो चल गया, हेलो आ गया, ठीक है, यानी कि ये वाला कोड चल गया, ठीक है ना। तो अगर मैं ग्रीट लिखूंगा हर बार, अब हेलो प्रिंट हो जाएगा। अब देखिए, तो ये हमने फंक्शन ऐसे डिफाइन किया था, function keyword greet console dot log hello. हर बार हेलो ही प्रिंट कर रहा है, लेकिन मैं चाहता हूं कि भाई हाई भी प्रिंट करे, हेलो वर्ल्ड भी प्रिंट करे, ठीक है। तो एक काम कर सकते हैं, इसको हम डायनामिक बना सकते हैं, ठीक है, डायनामिक। अब देखो ये स्टैटिक, ये क्या है, हार्ड कोड किया है मैंने हेलो, समझ रहे हो, हार्ड कोड कर रखा अंदर कि हर बार हेलो ही प्रिंट होगा जब मैं ग्रीट करूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक आर्ग्यूमेंट दे सकता हूँ। अब देख रहे हो कुछ, देखो जैसे कि अभी दिखाता हूँ एक चीज में, जैसे कि पार्स इंट में हम एक आर्ग्यूमेंट देते थे, आर्ग्यूमेंट देते थे ना, देखो, देख रहे हो, इन ब्रैकेट्स के बीच में आर्ग्यूमेंट जा रहा है टू। अब ये चीज कैसे कर सकते हैं, कोई नई बात नहीं है। ग्रीट के अंदर यहाँ पर मैं लिख देता हूँ क्या, मैसेज, मैसेज, या फिर कुछ भी लिख दीजिए, ए लिख दीजिए, ए, ठीक है, वेरिएबल का नाम, और उस वेरिएबल को हम यहाँ लिख देंगे, ठीक है। तो अब ग्रीट के अंदर मैं कुछ भी लिखूंगा ना, कुछ भी, दुनिया की कुछ भी चीज, तो वही प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। ग्रीट के अंदर मैंने लिखा अब हाई, ए जो है हाई बन जाएगा, console dot log hi print हो जाएगा, ठीक है। अब एक फंक्शन लिखते हैं टू ऐड टू नंबर्स, ठीक है। तो फंक्शन कीवर्ड, फंक्शन का नाम, देन ऐड लिख देते हैं, फिर कर्ली ब्रैकेट्स उसकी बॉडी के लिए, ठीक है। अच्छा अब देखिएगा, ऐड कराने, दो नंबर ऐड कराने ना। अच्छा इससे पहले वाले एग्जाम्पल में मैंने ए लिखा था, यानी कि एक आर्ग्यूमेंट। अब मेरे को दो आर्ग्यूमेंट देने हैं तो ए कोमा बी, अगर मेरे को तीन देने होते तो ए कोमा बी कोमा सी। जब मैं कॉल करा रहा हूँ कितने आर्ग्यूमेंट मेरे को पास करने हैं वो यहाँ पे लिख दूंगा, ठीक है, डिक्लेयर करते समय। तो मेरे को अभी दो नंबर्स ऐड कराने, console dot log A plus B. अब देखो ध्यान से, ए प्लस बी कराया मैंने, कंसोल डॉट लॉग हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अच्छी बात है। ऐड अब मैं वन कोमा टू करूंगा तो ये थ्री प्रिंट कर रहा है, क्या कर रहा है, प्रिंट कर रहा है। अच्छा अब मैं क्या करता हूं, अब ना ऐड की शक्ल चेंज कर देता हूं, रिटर्न करता हूं। क्या करता हूं, रिटर्न। फंक्शन देखो, फंक्शन दो तरह के होते हैं, या तो वो कुछ रिटर्न करेगा, ठीक है, या वो कुछ रिटर्न नहीं करेगा, सिंपल सी बात है। रिटर्न कराने का मतलब क्या है बताता हूं। देखो add one comma two, add one comma two, यहाँ पे कुछ लिखा है, रिटर्न करवा रहा है क्या, पता कैसे चलेगा, मतलब क्या है कहने का मतलब, मतलब बताता हूँ। देखो अगर मैं वार सी लिखता हूं और ऐड वन कोमा टू लिखता हूं तो बताओ क्या होगा। ऐड वन कोमा टू किया मैंने, अच्छा add one comma two call हो जाएगा ये, ठीक है। Console dot log A plus B print हो जाएगा थ्री, थ्री प्रिंट हो रहा है, देख रहे हो। लेकिन अगर मैं सी की शक्ल देखूंगा तो अनडिफाइंड है। क्यों अनडिफाइंड है? क्योंकि इस फंक्शन ने कुछ रिटर्न नहीं किया। अब मैं बहुत देर से बोल रहा हूँ रिटर्न नहीं किया, रिटर्न नहीं किया, मतलब क्या है, रिटर्न बताता हूं मैं, देखिएगा। ए प्लस बी प्रिंट करा रहे हैं, रिटर्न नहीं करा रहे हैं। अगर मेरे को रिटर्न कराना है कुछ तो मैं लिखूंगा रिटर्न ए प्लस बी, ना कि console dot log A plus B, ठीक है। अब मैं ये चीज कर पाऊंगा, ये वाली चीज, var c is equal to add one comma two, ठीक है। अब अब देख रहे हो इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, कंसोल डॉट लॉग स्टेटमेंट नहीं है, अच्छी बात है, सिर्फ रिटर्न लिखा हुआ है। यानी कि जैसे ही मैं कॉल कराऊंगा ना तो रिटर्न हो जाएगा। रिटर्न किस में होगा, सी में, यानी कि सी में पटक दी जाएगी ए प्लस बी की वैल्यू। ए, ए क्या है, वन है, बी क्या है, टू है, सी इज इक्वल टू थ्री हो जाएगा। सी की शक्ल देख लेते हैं, थ्री है। दो नंबर से मल्टीप्लाई कराने का फंक्शन लिखते हैं, कोई नहीं बात नहीं है। फंक्शन लिखेंगे, फंक्शन डिक्लेयर जैसे करते थे ना, var A is equal to क्या लिखते थे, var A is equal to one, ऐसे ही फंक्शन लिखते हैं, कोई नहीं बात नहीं है। फंक्शन, ठीक है, फंक्शन का नाम मल्टीप्लाई बोल देते हैं, ठीक है, और फिर दो आर्ग्यूमेंट्स ए कॉमा बी, ठीक है, और फिर उसकी बॉडी, बॉडी में रिटर्न कराना है ए मल्टीप्लाई बाय बी, बस इतना सा काम है। मल्टीप्लाई लिख देते हैं क्या, वन कोमा फोर, बल्कि कुछ और लिख लेते हैं सिक्स कोमा टू, ट्वेल्व आ गया, सिक्स ट्वेल्व, बहुत अच्छी बात है। एक और तरीका है इसको करने का, ठीक है, इसको करने का एक और तरीका, फंक्शन को मैं एक वेरिएबल में पटक भी सकता हूँ, ठीक है, वार करके भी लिख सकता हूँ मैं, ऐसे तो डिक्लेयर कर ही रहा हूं मैं, ठीक है। अब जब भी चाहता हूं मैं मल्टीप्लाई कॉल करा सकता हूं मैं, लेकिन एक और तरीका है इसको लिखने का, var multiply is equal to function a comma b, और यहां पे लिख देते हैं मल्टीप्लाई बाय बी, ये भी तरीका है, ठीक है। अब ये क्या हो गया, फंक्शन को मैंने मल्टीप्लाई में पटक दिया, ठीक है। अब जैसे मैं पहले कॉल करा रहा था ऐसे ही कॉल करा सकता हूं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, समझ रहे हो बात को। यानी कि दो तरीके हो गए हैं टू डिक्लेयर अ फंक्शन, ठीक है भाई। तो अभी तक हमने देख लिया है फंक्शन क्या होता है, हमने देख लिया है कैसे लिखते हैं फंक्शन, कैसे डिक्लेयर करते हैं, हमने देखा नॉन पैरामीटराइज्ड फंक्शन जिसमें कोई भी पैरामीटर पास नहीं हो रहा है, ठीक है। फिर हमने देखा कि हाँ भाई पैरामीटर भी पास कर सकते हैं, कोई नई बात नहीं है, और उसका फिर यूज कर सकते हैं। फिर हमने देखा दो तरीके होते हैं फंक्शन को डिक्लेयर करने के, ठीक है, ऐसे कर लीजिए या फिर इक्वल ऑपरेटर का इस्तेमाल कर लीजिए और फिर पटक दीजिए किसी वेरिएबल में, ठीक है। एक और तरीका है multiply is equal to is equal to arrow function बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, arrow function, a comma b then arrow, और यहाँ क्या लिखता हूं मैं, जो रिटर्न कराना है a into b, a into b, देख रहे हो मल्टीप्लाई, ये क्या लिखा हुआ है, ये चीज सेम चीज ये लिखी हुई है, ठीक है। फंक्शन को उड़ा दिया मैंने, ठीक है, फंक्शन को गायब कर दिया, फिर ये चीज लिख दी, ठीक है, पैरामीटर, और पैरामीटर और बॉडी के बीच में एरो पटक दिया, एरो पटक दिया, ठीक है। और इसके बाद क्या लिख दिया मैंने, डायरेक्ट ए इंटू बी, मतलब बताता हूं आपको, फिर से दिखाऊंगा लेकिन चला के देख लेते हैं एक बार। वन कॉमा थ्री किया मैंने, थ्री आके, बहुत बढ़िया। एक बार फिर से बताता हूँ, देखो फंक्शन ऐड, ऐड करते हैं ए कोमा बी, ठीक है, ए कोमा बी ऐड किया, रिटर्न किया हमने ए प्लस बी, बहुत अच्छी बात है। अच्छा arrow function क्या है, नया तरीका है फंक्शन को डिक्लेयर करने का, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ वार न्यू वे या फिर न्यू ऐड, ठीक, कुछ भी, अच्छा ठीक है, वार न्यू ऐड, बल्कि एरो से पहले हम ये वाला देख लेते हैं, एक और तरीका था ना हमारा डिक्लेयर करने का, ए कोमा बी, और यहाँ पे कर लेते थे हम रिटर्न ए प्लस बी, ठीक है, एक और तरीका है, ठीक है। फंक्शन लिखा डायरेक्ट, फिर क्या लिखा, वेरिएबल में पटक दिया, एक ये तरीका हो गया। एक और तरीका क्या है, इसको बोल देते हैं लेटेस्ट ऐड, ठीक है, नाम कुछ भी दे रहे हैं, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। Var new add equal to var latest add equal to, same दिख रहे हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब इसमें क्या किया हमने, फंक्शन उड़ा दिया। भाई सबको पता है फंक्शन ही तो है, ठीक है, सबको पता है। अच्छा तो फंक्शन को उड़ा दिया, ए कोमा बी डायरेक्ट लिख दिया, एरो, ठीक है, एरो पैरामीटर और बॉडी के बीच में एरो पटक दिया, ठीक है। फिर कुछ नहीं करना, बॉडी लिख दो direct, body as it is चिपका दो, ठीक है, बॉडी एज इट इज चिपका दो, डिक्लेयर हो जाएगा। देख रहे हो, कुछ नहीं किया हमने, फंक्शन उड़ाया बस और पैरामीटर और बॉडी के बीच में एरो पटक दिया। आप देखेगा चल जाएगा ये, कोई दिक्कत नहीं होगी, चल जाएगा ये। यहाँ पे मैं कुछ और भी कर सकता हूँ और कंसोल डॉट लॉग फलान ढिमकाना कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। लिख देते हैं कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे लिख देते हैं I am arrow function, ठीक है, अच्छी बात है। चलाते हैं तीनों फंक्शन को चलाते हैं। ऐड किया मैंने वन कॉमा टू थ्री आ गया। न्यू ऐड किया, न्यू ऐड किया है ना, ये वाला चलेगा, ये वाला टू कॉमा फोर, ठीक है, सिक्स आ गया। लेटेस्ट ऐड करते हैं, लेटेस्ट ऐड नाइन कॉमा वन, ठीक है, चलाया, क्या आया है, I am arrow function ten obviously, क्योंकि यहाँ पे हमने ये लिखा हुआ है। अब ध्यान से देखेगा, arrow function खोल लेते हैं, ये रहा arrow function. Arrow function को हमने देखो कंसोल डॉट लॉग लगाया था, लेकिन वो तो मैंने ऐसे ही दिखाया था, इसकी जरूरत है नहीं। जब बॉडी के अंदर मल्टीपल स्टेटमेंट्स होते हैं, जब बॉडी के अंदर मल्टीपल स्टेटमेंट्स होते हैं तभी कर्ली ब्रैकेट्स की आवश्यकता होती है। हम कर्ली ब्रैकेट्स हटा सकते हैं to make this more minimal. अगर सिंगल लाइन लिखी हुई है कहां पर, बॉडी के अंदर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं इसको हटा देता हूं तो सिंगल लाइन ऑफ कोड है, रिटर्न ए प्लस बी, तो मैं कर्ली ब्रैकेट्स हटा सकता हूं ताकि फोटो और क्लियर हो जाए, ठीक है, और सिंगल लाइन में ये सब हो जाए काम, सिंगल लाइन में। अच्छा, अब ये ब्रैकेट हटा दिया ना हमने, ब्रैकेट हटा दिया है, ठीक है, रिटर्न भी हम हटा सकते हैं, बल्कि हटाना पड़ेगा, ठीक है, रिटर्न भी हटा देंगे बस। अगर ब्रैकेट हटा दिया है तो रिटर्न भी हटा दीजिए ऑटोमेटिकली। इसका मतलब ये है कि आप दे रहे हो ए कॉमा बी एंड आप रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हो ए प्लस बी। फिर से आप फंक्शन में दोगे वन कॉमा टू एंड आपको मिलेगा रिटर्न वन प्लस टू। समझ रहे हो बात को, ये है कहानी, ठीक है। Arrow function और देख लेते हैं, स्क्वायर देख लेते हैं। Var square is equal to, आपने क्या दिया, आप एक आर्गुमेंट दोगे सिर्फ एक, अच्छा एक्स, ठीक है, एरो, एंड आप रिटर्न क्या करोगे, एक्स इंटू एक्स, ठीक है, स्क्वायर नाइन का स्क्वायर एट्टी वन। एक और बात बता दूं, अगर एक ही आर्ग्यूमेंट है ना तो आप ये ब्रैकेट भी स्किप कर सकते हो। देख रहे हो कितनी क्लियर हो गई है फोटो अब, ठीक है, क्लियर फोटो हो गई है अब। टेन का स्क्वायर हंड्रेड, ठीक है, एक लाइन में function define without function keyword, without curly brackets, ठीक है, इसे बोलते हैं arrow function, ठीक है। हमने पढ़ लिया arrow function, अच्छी बात है, लेकिन हम कन्वेंशनल वाला मेथड यूज करेंगे अभी थोड़ी देर के लिए। ग्रीट हमने लिखा था, ग्रीट याद है, थोड़ी देर पहले ग्रीट हमने मेथड बनाया था और यहाँ पे हमने कंसोल डॉट लॉग किया था, ठीक है, मैसेज के साथ, बल्कि ना मैसेज के साथ, जैसे कि यहाँ पे मैसेज लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, मैसेज, और ग्रीट में पैरामीटर का नाम भी मैसेज डाल देता हूँ, ठीक है। अगर अब आपको यहाँ पे हेलो प्रिंट करवाना है तो आप हेलो लिखेंगे और हेलो प्रिंट हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है, मज़ा आ गया। या फिर थोड़ा और अच्छा बना देते हैं ग्रीट को, कंसोल डॉट लॉग करेंगे हम पांच बार, ठीक है, पांच बार कंसोल डॉट लॉग, लूप लगा देते हैं for int i is equal to one से लेकर i less than equal to five, i plus plus, ठीक है, लूप चला दिया हमने, ठीक है, और ये लाइन हमने डाल दी लूप के अंदर, ठीक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इंट नहीं वार आएगा ऑब्वियसली, ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छी बात है, हमने चला दिया। अब मैं ग्रीट लिखता हूँ, जैसे हाई लिखा मैंने हाई, तो हाई जो है वो पांच बार प्रिंट हो जाएगा। ऑब्वियसली इसने नहीं दिखाया है, फाइव लिख दिया है इसने, ठीक है। तो हम एक काम कर सकते हैं, हम मैसेज प्लस आई प्रिंट करा देते हैं, ठीक है। अब ग्रीट हाई कराएंगे तो hi one, hi two, hi three ऐसे करके मैसेज आएगा, बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैंने, मैं आलसी हो गया हूँ बहुत ज़्यादा, मैं चाहता हूँ मैं ग्रीट कॉल कराऊँ, ठीक है, लेकिन भाई ग्रीट करा रहा हूँ तो कुछ ना कुछ बाय डिफॉल्ट तो आना चाहिए ना, जैसे कि हाय, हेलो, वेलकम, कुछ तो आए। अगर मैं कुछ पास नहीं करता हूँ, ठीक है, लेकिन एन एन प्रिंट हो रहा है हर बार, क्योंकि मैसेज क्या गया, मैसेज में कुछ नहीं गया और मैसेज प्लस हमने क्या कर दिया है, फाइव कर दिया, नोट नंबर आया होगा, ठीक है, अच्छी बात है। अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं बता देता हूँ। ये सिंटेक्स है, message is equal to hello there. अगर आपको बाय डिफॉल्ट कुछ वैल्यू देनी है ना, तो आप यहाँ दे सकते हैं इक्वल करके। अब अगर मैं ग्रीट में हाई लिखता हूं, अच्छी बात है, हाई आ जाएगा, लेकिन अगर मैं ग्रीट में कुछ नहीं लिखता हूं तो देखो क्या आएगा, हेलो देयर आएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब ध्यान दीजिएगा, मैं एक लिख रहा हूं फंक्शन, ठीक है, नेम, फंक्शन का नेम क्या है, एफ यू एन डाल देते हैं, ठीक है। पैरामीटर क्या दे रहे हैं, पैरामीटर कुछ नहीं दे रहे, ठीक है। और अच्छा, अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैंने लिखा है यहाँ पे var x is equal to कितना, ट्वेंटी टू, ठीक है, अच्छी बात। फिर कंसोल डॉट लॉग कर दिया मैंने क्या, ट्वेंटी टू, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, चला दीजिए इसको। अब मैं फन को अगर चलाता हूँ तो ट्वेंटी टू प्रिंट हो रहा है। अब मैं बाहर कंसोल डॉट लॉग करता हूँ किसको, एक्स को, कह रहा है एक्स इज नॉट डिफाइंड। मतलब क्या है इसका, मतलब ये है कि देखिए एक्स मैंने इस फंक्शन के अंदर कॉल कराया है, ठीक है ना, तो इसको बोलते हैं एक्स का स्कोप क्या है, एक्स का स्कोप यहीं तक है, ठीक है, एक्स का स्कोप इसके बाहर नहीं है, ठीक है, आप कहीं और इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि ये एक्स का स्कोप जो है वो इस फंक्शन के अंदर ही है, इसके फंक्शन के बाहर नहीं है, आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं इस फंक्शन के बाहर। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। अब एक काम करते हैं, मैंने फंक्शन लिखा, ठीक है, हेलो फिर से लिख देते हैं, एक हेलो फंक्शन डाल देते हैं, क्या फर्क पड़ रहा है। हेलो लिखा मैंने और उसमें कंसोल डॉट लॉग किया हेलो, ठीक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अच्छा, अब एक और फंक्शन लिखा मैंने, ठीक है, फंक्शन अनदर फंक्शन लिख देते हैं इसको, अनदर फंक्शन, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ, देखना वेरिएबल का नाम देते हैं, वेरिएबल का नाम ए, कुछ भी दे दिया, और फिर ए को कॉल कराएंगे, देख रहे हो। अब देखिए इसकी फोटो देखिए, एक ध्यान से देखिएगा, फंक्शन लिखा है, अच्छी बात है, अनदर फंक्शन नाम है तो कुछ भी हो सकता है। ए दिया मैंने एज पैरामीटर, जैसे कि भाई हो सकता है वेरिएबल, नहीं वेरिएबल नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे क्या है, ब्रैकेट्स लगा दिए, इसको कॉल कर रहा हूँ मैं, अच्छा इसको कॉल कर रहा हूँ, कॉल तो भाई फंक्शन करता है, इसका मतलब क्या है, ए जो है ना ये एक्सपेक्ट कर रहा है किसी फंक्शन को। अच्छा, यानी कि हम फंक्शन को पैरामीटर में पास कर सकते हैं, जैसे कि मैं ग्रीट में, ग्रीट में हाई भेज रहा था, उसी तरह से मैं अनदर फंक्शन में, अनदर फंक्शन जो है, ठीक है, इसके अंदर एक फंक्शन भेज सकता हूं, जैसे कि हेलो भेज सकता हूं। जैसे ही मैं हेलो भेजूंगा ना तो ये क्या हो जाएगा, हेलो, ये वाला स्टेटमेंट क्या करेगा, हेलो को कॉल कर देगा, ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छी बात, देखो और प्रिंट भी हो गया, हेलो कॉल भी हो गया, कंसोल डॉट लॉग हेलो आ गया। समझ बात को? कहने का मतलब, कहने का सार क्या है भाई? कहने का मतलब ये है कि मैं फंक्शन को पैरामीटर में भेज सकता हूँ एज आर्ग्यूमेंट, ठीक है। थोड़ी देर पहले मैंने बताया था आपको, ठीक है, दो नंबर्स को ऐड करने का एक फंक्शन लिखवाया था मैंने, ये रहा, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, अब देखिएगा ध्यान से। हमने लिखा था ऐड करने का function a comma b return a plus b, लेकिन आप आए भाई अगर मैं इसमें तीन फंक्शन दे दूंगा तो क्या होगा, ऑब्वियसली नहीं चलेगा, ठीक है, क्योंकि ये दो ही एक्सेप्ट कर रहा है। आपका दिमाग तेज है, आपने क्या किया, a comma b comma c कर दिया, यहाँ पे a plus b plus c कर दिया, बहुत अच्छी बात है। फिर मैं आया, अच्छा अब मैं चार करना चाहता हूँ, तो आपने फिर से क्या कर दिया, a comma b comma c comma d किया, यहाँ पे क्या कर दिया, डी आ गया। देख रहे हो, अब ऐसे थोड़ी करेंगे। अगर मान लो क्या सौ फंक्शन ऐड करना है तो सौ फंक्शन लिखूंगा, ऐसा नहीं होता ना, ये सब बकवास है। तो क्या तरीका है, क्या कर सकते हैं, मैं आपको बता दूं। फंक्शन यहाँ पे एक ऑपरेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं हम, जिसे क्या बोलते हैं, हमने लास्ट वीडियोज में देखा था, ये Spread Operator होता है, ठीक है, डॉट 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 नम्स, ठीक है, ये दो नामों से जाना जाता है। Spread operator, स्प्रेड यानी कि खोल दिया, ठीक है, आपने क्या कर दिया, खोल दिया, ठीक है। लिस्ट है कोई, आपने लिस्ट खोल दी, जैसे कि मान लीजिए var list one is equal to, मैंने लिखा one comma two comma three, अच्छी बात है। फिर मैंने लिखा var list two is equal to four comma five comma six, ठीक है। अब मैं लिख सकता हूँ, देखो list three is equal to var list three is equal to dot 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 list one comma dot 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 list two. अब मैं लिस्ट थ्री की शक्ल देखूंगा अगर मैं, तो ये क्या हो गया है, लिस्ट वन पकड़िए उसको खोल दीजिए, ठीक है, कॉमा लिस्ट टू पकड़िए उसको खोल दीजिए। बेसिकली यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, one comma two comma three खुला हुआ, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, फोर कॉमा फाइव कॉमा सिक्स खुला हुआ। अगर मैं ये डॉट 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 नहीं लिखता तो देखो ये क्या हो जाती, ये हो जाती हमारी एरेज के अंदर एरेज, लिस्ट के अंदर लिस्ट, ठीक है, यानी कि लिस्ट थ्री की शक्ल देखिए अब क्या हो रहा है, क्या हो गया इसमें, लिस्ट के अंदर लिस्ट आ गई, समझ रहे बात। ये क्या है, ये है Spread Operator, लेकिन ये डॉट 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 एक और नाम से जाना जाता है, वो मैं आपको बता देता हूँ, वो जाना जाता है रेस्ट पैरामीटर के नाम से। अगर आपको नंबर नहीं पता है कितने आने वाले हैं, जैसे यहाँ पे नम्स लिखा मैं, मेरे को नहीं पता है कितने नंबर आने वाले हैं, तो मैं डॉट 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 नम्स लिख दूंगा, ठीक है। तो क्या होगा, अब ये नम्स जो है एक लिस्ट बन जाएगी एक तरह से मान लीजिए, ठीक है। और अब मैं इसमें क्या कर सकता हूँ, लूप चला सकता हूँ, ठीक है। Var i is equal to zero लेते हैं संबल की, var sum is equal to zero, ठीक है। और इसमें अब लूप चला सकता हूं मैं नम्स में, for var i is equal to zero and I less than nums dot length i plus plus, ठीक है। एंड यहाँ पे लिखते हैं sum is equal to sum plus nums at i, ठीक है। तो नम्स में लूप चला लिया हमने और सम में, सम वेरिएबल में पटक दे गए हर नम्स को, ठीक है, हर नंबर को जो कि इस एरे में होगा, और फाइनली रिटर्न कर दिया हमने सम को, ठीक है। अब मैं अगर ऐड चलाता हूँ और one comma two comma three comma four देता हूँ तो इसका आंसर आ जाएगा दस, ठीक है। सही बात है, कितने भी अब मैं यहाँ पे पैरामीटर पास कर सकता हूँ, ठीक है। हमने लूप्स वाली वीडियो में फॉर लूप देखा था, वाइल लूप देखा था, डू वाइल लूप देखा था, ठीक है। ये हम इस्तेमाल कर रहे हैं ऑब्वियसली फॉर लूप का, ठीक है भाई। तो इस वीडियो में इतना ही, हमने फंक्शन कवर कर लिया है। अगर कुछ मैंने मिस कर दिया है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं भाई ये मिस कर दिया मैंने, ठीक है, रिगार्डिंग function in JavaScript, ठीक है। वीडियो समाप्त, नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इस कार्ड पर मिल जाएगी।